हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ जैक और आप देखरें मेरा यूटीब चैनल जैक्स व्लॉग दोस्तों अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए आज भी हम बात करेंगे एक मुद्दे के ऊपर दोस्तों सोसल मीडिया एक बहुती बड़ा प्लाटफर्म बच चुका है बहुत सालों से ये हम सब को पता है लेकिन यहाँ पर अब से जस्टिस भी मिलने लगा है हम सबी को पता है ये सोसल मीडिया ही है जिसके वज़े से सुसान सिंग राजपूत का केस अब CBI के हाथ में है तो आप क्या कहना चाहता है ये एक सबसे बड़ा प्लाटफर्म है या नहीं सच में है दोस्तों हम आज बात करेंगे बेंगौली इंडिस्ट्री, हिंदी इंडिस्ट्री, तमिल इंडिस्ट्री और पूरे भारत के चहते सिंगर अरजीत सिंग के बारे में कुछ दिन पहले रिलीज हुआ है सडक 2 का म्यूजिक अलबम हम लोगों को पहले पता था कि पूजा भट ने ट्वीट की थी कि अरजीत सिंग का भी एक गाना होगा जिसका नाम है शुक्रिया जो एक कॉम्बो गाना है जिसमें अरजीत सिंग के के सर और जो भी नौट यलतीनों एक साथ गाना गाने वाले हैं बात जब आता है अरजीत सिंग का तो फैंस पागल हो जाते हैं सच में दोस्तो बहुत सारे फैंस इंतजार कर रहे थे अरजीत सिंग के फिल्मी गाने के लिए क्योंकि लौकडाउन के बज़े से बहुत दिनों से बड़े बड़े सिंगर्स का बड़ा बड़ा गाना रुका हुआ था और सड़क टू एक जरिया है जिसमें अरजीत सिंग का गाना आने वाला था तो फैंस बेसबरी से इंतजार कर रहा था और जब रिलीज हुआ उसका अलबम उसमें अरजीत सिंग का कहीं भी नाम नहीं है ये देखे सभी पागल हो गया और सभी ने हैस्टेग चलाना सुरू कर दिया एक्चुली ये हैस्टेग ही है जो एक मोर्चा खोलने का काम करता है हाला कि ऐसा बहुत सिंगरों के ऊपर देखा जाता है कि गाना रेकॉर्ड होता है लेकिन वो रिलीज नहीं होता है वो अन ओफिसियल ही कभी कभी होता है या फिर वो हमेशा के लिए दब जाता है केके सर का तो बहुत सारा ऐसा गाना है जो release हुआ ही नहीं है जो सिब को पता ही नहीं है लेकिन यहां पर बात अर्जीत सिंग का है और उनका fanbase बहुत श्यादा बड़ा है और बहुत crazy fanbase है इसी लिए वो सभी मिलके इसके खिलाफ मोर्चा उठाया और अब मिला है सकसेस दोस यानि जो music composer है उन्होंने भी कहा था कि अरजीत का गाना normally release भी कर देना चाहिए हालत बहुत ही खराब है महेश भट का नाम ऐसे ही कलंक हो चुका है और music label से भी अब अगर उनका नाम खराब होता है तो कुछ बचेगा ही नहीं इसलिए शायद उन सभी ने मिलके अरजीत का गाना release करने का decision लिया है और ये fans के लिए सच में खुशखबरी है सच में उनके लिए ये एक बड़ा जीत है हम चाहेंगे सोसान सिंग राजबूत के case में भी सच्चाई सामने आएं और एक case है जिसके उपर मैं next video बनाने वाला हूँ सायद आप सभी को पता होगा निर्मला पंत के बारे में और अगर नहीं पता है तो मेरा next video का इंतजार जरूर कीजिए क्योंकि इंसाफ सभी को मिलना चाहिए इंसाफ एक इंसान का हक होता है अब लोग कमेंट करना ना भूले कि क्या आप इंतजार कर रहे है अरिजीत सिंग का शुक्रिया गाना रिलीज होने के लिए क्या सुनने के लिए बेताब है कमेंट पे ज़रूर बताए और हाँ मेरी चैल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले एसे ही मिलेंगे एक और वीडियो के साथ बहुत जल्द तब तक के लिए टाडा